हेलो फैमिली, सलाम, नमस्ते, सत श्री अकाल। तो मैंने आपको बताया था कि मेरा रिजल्ट दिसंबर में आया और वीजा रिजेक्ट हो गया दो हज़ार बाईस में। उस बीच क्या हुआ, तब क्या हुआ, मुझे एक और दोस्त मिले, वो ऑस्ट्रेलिया में, नाम है बिनिस, मतलब बहुत ही बढ़िया, जलंधर के ही हैं। हमारी बात हुई मैसेज पे, फिर फोन में बात हुई, तो उन्होंने बोला भैया आप यहाँ आओ, मैं भी रेस्टोरेंट खोलना चाहता हूँ, मतलब मैं भी खाने के काम में आना चाहता हूँ, फूड बिजनेस में आना चाहता हूँ। हमारी बात चल रही थी मतलब canada के बीच में, लेकिन मैंने उन्हें बताया था कि मेरी फाइल लगी है, बाद में लगी थी, रिजेक्ट हो गया मेरा वीजा। तो उन्होंने बोला भैया कोई बात नहीं, अब मैं आपका ऑस्ट्रेलिया का वीजा लगाऊंगा। तो जो मैंने होटल मेरीटाइम ज्वाइन किया था उस टाइम वो ओपन नहीं था, क्योंकि मैं छह महीने पहले ही ज्वाइन कर लिया था। कई चीजें तैयार करना रहती हैं, मतलब किचन बनाना रहते हैं, सामान, इक्विपमेंट, मेनू, स्टाफ, आपको पता है मैंने वीडियो आपको बना के डाले हुए थे। तो सैलरी अकाउंट में नहीं आ रही थी, तो मैंने उन्हें बताया कि सैलरी अकाउंट में नहीं आ रही है। तो उन्होंने बोला कोई बात नहीं, आपके अकाउंट में पैसे हैं। मैं बोला अकाउंट में तो पैसे हैं बहुत सारे, मैंने रखे इसीलिए थे। तो फिर हमने अकाउंट से सैलरी स्लिप बनवाई, पूरा छह महीने का बैंक स्टेटमेंट लगाया, और उन्होंने अपना सब कुछ लगाया, मतलब उन्होंने वहीं से ऑस्ट्रेलिया से मेरे लिए फाइल लगाई। तो मैं बोला चलो ये नहीं आया तो ट्राई कर लेते हैं। तो क्या हुआ, इतनी चीजें लगाने के बाद भी वीजा ऑस्ट्रेलिया का भी रिजेक्ट हो गया। और वो रीजन क्या देते हैं पता है आपको, कि आप वापस नहीं आओगे। तो एक बंदा, मैं इकहत्तर रूम का होटल में मैं शेफ हूं, मेरे पास किचन में साठ स्टाफ है और के एस टी का स्टाफ है बीस से पच्चीस। और ये बाहर जाने का प्रेशर, वीडियो बनाने का प्रेशर, तो दाढ़ी सफेद नहीं होगी तो क्या होगा। मतलब कभी कभी ना आपका दिमाग काम करना बंद कर जाता है कि यार क्या करें। और क्या होता है, जैसे आप एक सीधे बढ़िया लाइन में काम कर रहे हो, जैसे मुझे पता है मैंने सुबह उठ के होटल जाना है, होटल जाके मेरा क्या काम है, बारह तेरह घंटे में एक वीडियो बनाना है बस, जिसमें पैंतालीस मिनट लगता है मुश्किल से। और मेरी लाइफ बढ़िया सेट थी, मतलब बताइए आपको। लेकिन जब ऐसे आपसे कोई कुछ ऑफर देता है आपको, तो जैसे मैं स्पेशल, मैं चैलेंज को ना कबूलता हूं, लेता हूं कि चलो आपने मुझे ऑफर दिया, ठीक है करके देखते हैं, क्या पता कुछ नया सीखने को मिले, कुछ नया करने को मिले।
तो इस वजह से मैं अपनी अच्छी खासी लाइफ में जो स्मूथ चलती है ना ऐसे एक लेवल पे, उसमें खलल डालता हूं, जिसको खलल बोलते हैं ना, वो नीचे जाती है फिर ऊपर आती है, तो मुझे मजा आता है, मतलब जोश मिलता है ऐसे करने में। तो क्या हुआ, वीजा रिजेक्ट हो गया, वो कौन सा, ऑस्ट्रेलिया का भी। फिर उसके बाद वर्ल्ड कप था दो हज़ार तेईस में, आपको पता है। उसने मुझे फिर फोन किया, बोले भैया कोई बात नहीं, अब हम वर्ल्ड कप के लिए लगाएंगे। मैं बोला ठीक है, कि दो हज़ार बाईस में था। फिर उन्होंने सारे डॉक्यूमेंट्स अपने खिट्टे किए, सभी खिट्टे किए, वो शायद बाईस में था। उसके बाद उन्होंने क्या किया, अपने सारे डॉक्यूमेंट्स इकट्ठे किए, उधर से फिर से मेरी फाइल लगाई ऑस्ट्रेलिया के विजिट वीजे की। लेकिन ऑस्ट्रेलिया वाले इतने ढीठ, उस टाइम वो किसी को वीजा ही नहीं दे रहे थे। शायद उसके उनके सिस्टम में कुछ करेस आ गया था, क्या आ गया था, वो चाइना से वीजे लग रहे थे। तो दोबारा भी ऑस्ट्रेलिया का मेरा वीजा नहीं लगा, विजिट वीजा। तो वो बंदा बेचारा मेरा दोस्त ही अभी है, बहुत जिगरी, अच्छे से बहुत प्यार से बात होती है, बहुत अच्छे से दुख सुख भी शेयर होते हैं। फिर वो मुझे मिलने आए, मेरे पास आए काम करने के लिए, बोले कोई बात नहीं, आपका नहीं लगा, मैं अब आपके साथ में थोड़े दिन काम करूंगा। तो उस टाइम हमारा होटल ओपन हुआ था, उन्होंने भी साथ में एक महीना रहे, बहुत अच्छा लगा। कुछ चीजें सीखने को मिलती हैं, देखने को मिलती हैं, लेकिन उनका जो सपना था रेस्टोरेंट खोलने का वो अभी तक पूरा नहीं हुआ। उसका रीजन था क्योंकि मेरा वीजा नहीं लगा। अगर मेरा वीजा लग जाता वो उसी दिन रेस्टोरेंट खोलते, वहां जाते। तो ऐसे ऐसे चक्कर आए हैं लाइफ में, ऐसे ऐसे ऊपर नीचे लाइफ गई है। मतलब एक इंसान के बैंक में कम से कम बहुत सारे पैसे पड़े हैं, जितने की वहां जाने के लिए चाहिए उससे भी कहीं ज्यादा। और सैलरी स्लिप भी कंपनी ने दिए बना के, स्टैंप भी लगाया, साइन भी किए, सब कुछ किया है। उसके बाद भी वो लोग आपका वीजा रिजेक्ट कर देते हैं, क्या बोल के कि आप वहां से वापस नहीं आओगे, और कोई रीजन नहीं देते हैं। इतना सा रीजन देते हैं कि आपने वहां से वापस नहीं आना है। तो बताओ क्या करें। तो कई लोग बोलते हैं ना कि हमारे अकाउंट में पैसे नहीं थे तो हमारा वीजा नहीं लगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। विजिट वीजा है, क्या है, लॉटरी किसी किसी की लगती है, मेरी नहीं लगी तो क्या कर सकते हैं मतलब। तो मैंने हिम्मत नहीं हारी, क्योंकि मैंने एक बार सोच लिया कि मैंने जाना है तो जाना ही है। ऐसा हुआ मेरे साथ। तो हमने ये वर्क परमिट पे कब काम चालू किया आपको कल बताऊंगा। अगर मैं आज ही सारी बात बता दूंगा तो क्या होगा, वीडियो तीस मिनट का चालीस मिनट का हो जाएगा। वो अब मैंने नहीं करना है, क्योंकि मुझे थोड़ी सी अकल आ गई है, आप थक जाते हैं और पूरा वीडियो देख नहीं पाते। तो कल बताऊंगा बाकी की बात।